Welcome welcome to Fobs Education. Fobs Education में आपका स्वागत है। जैसा कि आज है 9 जनवरी और हम बात कर रहे हैं इंपॉर्टेंट Current Affairs के बारे में। जैसा कि आपको पता है कि Daily Current Affairs आता है शाम के समय 6 से 7 के बीच में, तो आपके लिए काफी महत्वपूर्ण रहेगा ये Current Affairs जो अपकमिंग एग्जाम के लिए। और सबसे बड़ी बात, बिना किसी इधर-उधर की बात के ऑथेंटिक डाटा के साथ में Current Affairs आ रहा और डेली के मैक्सिमम 7 से 8 चीजें होती हैं। साथ में उसके साथ आपको पूरा का पूरा Current Affairs भी डिस्कस के Current Affairs के साथ में स्टैटिक भी कवर होता है। मतलब आपके लिए बता दें कि करंट के साथ में हम चर्चा कर रहे हैं स्टैटिक की। और सबसे बड़ी बात हम आपको बता दें, रेलवेज की वैकेंसीज आउट हो चुकी हैं और रेलवे ने अभी-अभी टेक्नीशियन की वैकेंसी भी आउट की है। आपके लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी बन चुकी है। अगर आप प्रिपरेशन करने चाहते हैं तो Fobs Education की मदद से पूरी की पूरी तैयारी अपनी कर सकते हैं। तो चलिए चर्चा करते हैं आज के Current Affairs के लिए बढ़ते हैं, जो काफी इंपॉर्टेंट रहेगा, आपके एग्जाम में भी ये चीजें पूछी जाती हैं। साथ में करंट के साथ में हम चर्चा करेंगे स्टैटिक के बारे में भी, रियल टाइम पे जो स्टैटिक इंपॉर्टेंट होगा उसकी चर्चा। तो अगर आपने पिछली Current Affairs नहीं देखे तो प्लेलिस्ट में जाके उन Current Affairs को वॉच करिएगा, आपके लिए काफी बड़ा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट बनेगा और उसी के बिहाफ पर चीजें बनेंगी। तो चलिए शुरू करते हैं आज के Current Affairs को। और first Current Affairs, Union Cabinet Communication Minister Shri Ashwini Vaishnaw launch the Niti for State platform on seventh March. केंद्रीय संचार मंत्री श्री अश्विनी वैष्णव ने 7 मार्च 2024 को NIT for states, NITI Niti for states platform launch किया। अब आपको पता होगा, अपने नाम से स्पष्ट है, Niti for states. Niti for states का क्या मतलब है कि हर राज्य के डेवलपमेंट के बारे में बात करेगा और इसे किस नाम से जानते हैं बेटा? थिंक टैंक के नाम से। एक्चुअल में नीति आयोग आया कब? योजना आयोग को समाप्त करके। किसको समाप्त करके? योजना आयोग को समाप्त करके ये आया। बिल्कुल याद रखेंगे, हम पूरी बात करेंगे। योजना आयोग को समाप्त करके, इंडेड ऑफ प्लानिंग कमीशन, किसके लिए आया बेटा? इंडेड ऑफ प्लानिंग कमीशन या योजना आयोग के समाप्ति पर आया। कौन सा लॉन्च किया गया है? बिल्कुल याद रखिएगा, NITI, नीति फॉर स्टेट्स। क्या लॉन्च किया इन्होंने? नीति फॉर स्टेट्स लॉन्च किया। इसके बारे में कुछ फर्दर इंफॉर्मेशन हम आपको बता देते हैं जो आपके लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। तो देखिए, रेल मंत्री और अश्विनी किसने लॉन्च किया है? नाम है नीति फॉर स्टेट्स।
नीति फॉर स्टेट किसके द्वारा लॉन्च किया गया? आईटी एंड रेलवे मिनिस्टर। किसके द्वारा? IT and railway minister, railway मंत्री कौन है पर्टिकुलर? याद रखिएगा, व्यक्ति का नाम है अश्वनी वैष्णव। किसने लॉन्च किया है? अश्विनी वैष्णव ने लॉन्च किया है। क्लियर है? अब इसको किस लिए तैयार किया गया? It design for the good governance policy, good governance policy, सुशासन नीति के लिए। किसके लिए किया गया है? गुड गवर्नेंस पॉलिसी के लिए, गुड गवर्नेंस पॉलिसी या पर्टिकुलर सुशासन और नीति के लिए। किसके लिए लॉन्च किया गया है? सुशासन व नीति के लिए लॉन्च किया गया, सुशासन व नीति के लिए। हर स्टेट के लिए ये पर्टिकुलर एब्रीविएशन स्टार्ट है, याद रहेगा। तो लॉन्च किसने किया है? रेलवे मिनिस्टर और आईटी मिनिस्टर ने। क्लियर रहेगा काफी ज्यादा। नीति का फुल फॉर्म क्या है? एन आई टी आई। नीति का फुल फॉर्म है नेशनल, एन से national institution, national institution for, T for transforming, transforming India. Bharat का थिंक टैंक के नाम से जाना जाता है। इसकी स्थापना की बात की जाए, कब स्टेब्लिश हुआ? तो 1 जनवरी 2015। कब लॉन्च हुआ ये? 1 जनवरी 2015 को। एस्टेब्लिशमेंट याद रखिएगा, national institute for transforming India. Clear है? इसका मुख्यालय कहाँ है? अगर आपसे हेडक्वार्टर पूछे तो याद रखिएगा न्यू दिल्ली। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? नई दिल्ली में। हेडक्वार्टर कहाँ है बेटा? नई दिल्ली में। स्थापना कब हुई? 1 जनवरी। इसका प्रेसिडेंट कौन होता है? पर्टिकुलर नीति आयोग का अध्यक्ष पीएम होते हैं। पीएम वर्तमान में कौन है? नरेंद्र मोदी। क्लियर है? ट्रांसफॉर्मिंग इंडिया इसके अध्यक्ष होते हैं। क्लियर? लेकिन इनकी गतिविधियों को ध्यान रखने के लिए इनके वाइस प्रेसिडेंट होते हैं, उपाध्यक्ष। और इस समय उपाध्यक्ष कौन है? सुमन बेरी। बिल्कुल नाम याद रखेगा, सुमन बेरी, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। सुमन, सॉरी, सुमन बेरी। क्लियर? और सीईओ पूछा जाए तो बी वी आर सुब्रमण्यम।
बिल्कुल याद रखेंगे बीवीआर सुब्रमण्यम। तो आपको नीति आयोग के बारे में हमने बता दिया। क्या लॉन्च किया गया? भारत के सतत विकास के लिए ये चीजें लॉन्च की गई। किसके लिए लॉन्च की गई? भारत के सतत विकास, सस्टेनेबल डेवलपमेंट के लिए लॉन्च किया गया। काफी इंपॉर्टेंट रहेगा तो याद रखेंगे। हुआ क्या है? Union communication minister Shri Ashwini Vaishnaw launch the Niti for states. State के फर्दर पूरे के पूरे विकास के लिए क्या लॉन्च किया गया? नीति फॉर स्टेट्स। अब हमने नीति आयोग से संबंधित देखा। नीति आयोग का फुल फॉर्म क्या है? National institution for transforming India. अध्यक्ष कौन है? माननीय प्रधानमंत्री जी। उपाध्यक्ष कौन है? सुमन बेरी जी। सीईओ बीवीआर सुब्रमण्यम। कब आया? 1 जनवरी 2015। कहां आया? पर्टिकुलर नई दिल्ली में आया, मुख्यालय है इसका। और किस लिए आया? For the sustainable growth of and planning commission of the India, Bharat के सतत विकास के लिए नीति आयोग। और नीति फॉर स्टेट्स किसने लॉन्च किया है? It is launched by the Shri Ashwini Vaishnaw. Ashwini Vaishnaw के पास कौन सा मंत्रालय है? बिल्कुल याद रखेंगे, it have the two ministry that is known as the IT and railway ministry. IT and railway ministry. उम्मीद है याद रहेगा। ये Current Affairs आपके लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। अगले में बढ़ते हैं। <clears throat> नेक्स्ट, नमस्ते स्कीम काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये भी। अगला जो क्वेश्चन बना that is important for Namaste scheme, ensuring safety and dignity of worker engaged in cleaning of sewer lines and septic tank. एक योजना लॉन्च की गई, नाम याद रखिएगा काफी इंपॉर्टेंट, नमस्ते योजना। सीवर लाइन और सेप्टिक टैंक की सफाई में लगे श्रमिकों की सुरक्षा और गरिमा सुनिश्चित करेगी। कौन सी योजना है बेटा? याद रखेंगे नमस्ते योजना। एक्चुअल में है क्या ये? आपको पता होगा कि जो भी वर्कर सीवर्स में काम करते हैं, नालियां साफ करते हैं, उनको कई तरह की बीमारियां हो जाती थी। कई तरह के सेप्टिक टैंक में बैक्टीरिया रहते थे, फंगस रहते थे, उसकी वजह से काफी प्रॉब्लम होती थी। तो उनको बचाने के लिए, मशीनीकृत करने के लिए, आधुनिकीकरण बनाने के लिए नमस्ते योजना लॉन्च की गई है। आधुनिकीकरण के लिए नमस्ते योजना लॉन्च की गई है। कितनी नमस्ते योजना है क्या ये? सीवज सफाई के लिए या सेप्टिक टैंक, सीवर सफाई के लिए आधुनिकीकरण के लिए आधुनिकीकरण की योजना है। कौन सी योजना है बेटा? आधुनिकीकरण, मॉडर्निफिकेशन की पूरी की पूरी प्लान है। इसके तहत क्या होता है? पूरे सीवज को मॉडर्निफिकेशन किया जाता है और इनिशियल में ये 605 शहरी निकायों में है। पहले कचरा बिनने के लिए आपके यहाँ रोज पर्टिकुलर क्या था, लोग बैग लेके आते थे। अब धीरे धीरे गाड़ियां आ चुकी हैं, गीला अलग, सूखा अलग, और कई सारे उससे इनिशिएटिव लिए जा रहे हैं। साथ में इनको डिजिटल उपकरण दिए जाएंगे। इसी के तहत क्या प्रदान किया जाएगा? डिजिटल उपकरण, मतलब आप इससे सफाई कर सकते हैं। Digital equipment is also provided. अगर डिजिटल इक्विपमेंट मिल जाएगा तो फिर जो बीमारियां हैं वो क्या होने लगेंगी, कम होने लगेंगी। और अगर बीमारियां कम होने लगेंगी तो आगे जो होगा काफी अच्छा हो जाएगा, उनके स्वास्थ्य में गलत प्रभाव नहीं होगा, आसानी से उनका क्या है, पूरी तरह से इलाज हो सकता है। क्लियर? मशीनीकृत स्वास्थ्य योजना के लिए लॉन्च किया गया है और साथ में जितने भी श्रमिक हैं, श्रमिकों को पीपीई किट भी प्रदान की जाएगी। तो कौन सी योजना है बेटा? नमस्ते योजना। कौन सी योजना है? नमस्ते योजना। इसके पहले क्या आया था? नीति फॉर स्टेट्स। दोनों क्वेश्चन आपको याद रहेंगे। नमस्ते योजना जो है फोर्थ ग्रेड जो सीवेज वाले काम करने, ये मैं नहीं कहता गलत काम है, काम सही है और इनसे महान किसी का काम नहीं है, क्योंकि अगर चारों तरफ सफाई रहेगी, पूरी तरह से अच्छी चीजें हैं, तो फिर आपको पर्टिकुलर डरने की बात नहीं है। सफाई है, सब है, तो बीमारी आपको दूर होगी। लेकिन ये लोग क्या है, सफाई करते करते बीमार हो जाते थे, तो उस मॉडर्निफिकेशन को आधुनिकीकरण की मदद से हम क्या करेंगे, दूर करने का प्रयास किया गया। That is launch the scheme name is the Namaste scheme. कौन सी योजना थी? नमस्ते योजना के नाम से जाना गया। क्लियर रहेगा आपको नीति आयोग कब आया था, क्या क्या चीजें, फर्स्ट क्वेश्चन और सेकंड में यहां तक बात है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नमस्ते योजना सीवर के सफाई के आधुनिकीकरण के लिए इनिशियल में 605 शहरी निकाय हैं और डिजिटल उपकरणों के लिए की जाएगी। और इसमें व्यक्ति को कौन सी किट दी जा रही है? पीपीई किट भी प्रदान की जा रही, जिससे उनके फंगल इंफेक्शन, फंगल बॉडीज ये सब उनको ना होने पाए। क्लियर है? दो Current Affairs हुए। तीसरे में बढ़ते हैं, काफी इंपॉर्टेंट। The CSIR National Institute of Science Communication and Policy Research hosted an workshop on 6th March orientation. CSIR National Institute of Science Communication and Policy Research दोनों ने मिलके एक कार्यशाला की आयोजना तैयार की। किसके लिए की? फॉर द हेल्थ। किसके लिए किया गया है बेटा? फॉर द हेल्थ या स्वास्थ्य योजनाओं के लिए। किसके लिए किया गया है? स्वास्थ्य योजनाओं के लिए। किस किसने? सीएसआईआर और पॉलिसी रिसर्च ने झारखंड में इसका फर्दर इन्वेस्टिगेशन किया गया। अब आप थोड़ा सा फर्दर इंफॉर्मेशन ले सकते हैं। संस्थान का नाम है CSIR, Central Science Institutional of Research Organisation. CSIR जो है स्वास्थ्य संबंधी योजना है, मिनिस्ट्री ऑफ किसके अंतर्गत आता है? तो याद रखिएगा Ministry of science and technology. किसके अंतर्गत आता है? Ministry of science and technology या स्वास्थ्य एवं तकनीकी मंत्रालय के अंतर्गत आता है। किसके अंतर्गत आता है? स्वास्थ्य एवं तकनीकी मंत्रालय के अंतर्गत गिना जाता है इसको। किसके अंतर्गत? स्वास्थ्य एवं तकनीकी मंत्रालय। कब आया ये? 26 सितंबर 1942। स्टेब्लिशमेंट की बात की जाए तो काफी जमाने से चल रही है, 1942 से चल रहा है। फिर इसका नेशनलाइजेशन अलग होता है और इसको जो चेयरमैन होते हैं, अध्यक्ष की बात की जाए तो अध्यक्ष होते हैं पीएम, और पीएम इस समय कौन है? नरेंद्र मोदी। तो याद रखिएगा जितने भी कॉन्स्टिट्यूशनल हैं, इंस्टीट्यूशनल हैं, उन सबके गठन के लिए यही ध्यान देते हैं। तो किसने साइंटिफिक रिसर्च के लिए प्रोग्राम चालू किया? बिल्कुल याद रखिएगा, the CSIR, National Institute of Science Communication and Policy Research hosted a workshop. एक वर्कशॉप की कैसे साफ सफाई रखी जा सकती है, पॉलिसी के रिसर्च के लिए, इन सब के बिहाफ पर यह चालू किया गया। नेक्स्ट में बढ़ते हैं। Coal minister Shri Pralhad Joshi launch the new corporation social responsibility initiative of Coal India Limited on seventh March 2024। कोयला मंत्री श्री प्रहलाद जोशी ने 7 मार्च 2024 को, कब बेटा? 7 मार्च 2024 को कोल इंडिया लिमिटेड की नई कॉरपोरेट सामाजिक जिम्मेदारी की पहल की शुरुआत की। किसने किया है? Coal India Limited. Coal India Limited. सामाजिक पहल का मतलब क्या है? सामाजिक पहल का मतलब है कि सीआईएल, सेंट्रल जो आपका पर्टिकुलर कोल इंडिया लिमिटेड है सीआईएल, ये सबसे ज्यादा इसका जो इनिशिएटिव है झारखंड में स्कूलों को डिजिटल करना, स्कूलों को डिजिटल करना या डिजिटलाइजेशन ऑफ द स्कूल, स्कूलों को डिजिटलीकरण के लिए इन्होंने ये योजना लॉन्च की सामाजिक। साथ में नन्हा सा दिल योजना इसमें लॉन्च किया गया। कौन सी योजना? नन्हा सा दिल योजना। इनिशियल में 70 सरकारी स्कूलों को क्या किया जाएगा? स्मार्ट किया जाएगा, स्मार्ट स्कूल में बदला जाएगा, स्मार्ट स्कूल में बदला जाएगा। किसमें बदला जाएगा? स्मार्ट स्कूल्स में इनको कन्वर्ट किया जाएगा। किस किस ने मिलकर किया है? Coal India Limited, CIL, और कोयला मंत्री श्री प्रहलाद जोशी, ये इनिशिएटिव कहाँ लिया गया? झारखंड। झारखंड एक ट्राइबल स्टेट, जनजातियों से मुंडा ट्राइब काफी ज्यादा है, तो उसको समाज की मुख्य धारा से जोड़ने के लिए वहां पर काफी ज्यादा सामाजिक पहल कार्यक्रम चालू किए जा रहे हैं। स्कूलों में डिफरेंट टाइप्स की लेबोरेटरी बनाई जा रही जिसके बिहाफ पर उनका विकास हो पाए और उसी सस्टेनेबल ग्रोथ के लिए ये पूरा का पूरा सिनेरियो रखा गया। तो काफी इंपॉर्टेंट रहेगा। पहला नीति फॉर स्टेट्स अश्विनी वैष्णव, दूसरा हमने देखा कि पर्टिकुलर नमस्ते योजना, तीसरा सीएसआईआर ने पॉलिसी के साथ मिलकर पॉलिसी रिसर्च बनाया और फोर्थ कोयला मंत्री ने कॉर्पोरेटिव सामाजिक जिम्मेदारी की घोषणा कर दी। मतलब सस्टेनेबल ग्रोथ के लिए पूरी की पूरी चीजें रखी गई। यह है क्या योजना, ये आपको मालूम चल चुका है, पर्टिकुलर किसके लिए है, क्या-क्या चीजें इस पे चली। तो ये किस लिए थी? झारखंड के स्कूलों को सतत विकास और उनमें विकास के लिए डिजिटलाइजेशन के लिए योजना बनाई गई थी। अगला question, Council of Scientific and Industrial Research, CSIR, Council of Scientific and Industrial Research, full form कभी पूछेगा तो याद रखिएगा, सीएसआईआर का full form Council of Scientific and Industrial Research has launched a unique health checkup camp called Phenome India. वैज्ञानिक और औद्योगिक अनुसंधान परिषद सीएसआईआर ने फेनोम इंडिया नामक एक अनूठा स्वास्थ्य शिविर, क्या नाम है इस शिविर का? फेनोम इंडिया। कौन सा है? फेनोम इंडिया स्वास्थ्य चेकअप योजना है, लेकिन इसमें लोगों को स्वास्थ्य संबंधी जानकारी दी जाती है। अवेयरनेस प्रोग्राम, क्योंकि होता क्या है आजकल आपने देखा होगा व्यक्ति चलते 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 हार्ट अटैक आ रहा है, व्यक्ति रात को सोता है, सुबह काफी कम उम्र में उसको हार्ट अटैक बाकी प्रॉब्लम आ रही, तो उस विचारधारा को बदलने के लिए आपको पर्टिकुलर कंटिन्यू चेकअप के लिए एक प्रोग्राम चलाया गया जिसे जानते हैं किस नाम से? फेनोम, फेनोम इंडिया। किस नाम से जाना जाता है? फेनोम इंडिया। स्वस्थ भारत विकासशील भारत के लिए लाया गया। किसके लिए? स्वस्थ भारत विकासशील भारत। इसमें टैगलाइन मोदी जी ने चलाई थी कि स्वस्थ भारत विकासशील भारत, स्वस्थ भारत विकासशील भारत के लिए टैगलाइन चली थी, बिल्कुल याद रखिएगा। किसके लिए? स्वस्थ भारत विकासशील भारत के लिए। इसमें है क्या, हर जगह पे प्रयोगशाला लेबोरेटरी बनाई जा रही हैं। जो लेबोरेटरी क्या करेंगी, इसके लिए पर्टिकुलर क्या करेंगी, चेकअप करेंगी। लोगों के चेकअप के लिए प्रोग्राम बनाया जा रहा है। मोदी जी की टैगलाइन है स्वस्थ भारत विकासशील भारत के बिहाफ पर चलेगा। और कार्डियो और ऑटोबोलिक रोगियों के पहचान के लिए सबसे ज्यादा समस्या कार्डियो है, तो ये चेकअप किस लिए हो रहा है? कार्डियो रोगियों की पहचान के लिए। किसके लिए? कार्डियो रोगियों की पहचान के लिए।
कौन सा प्रोग्राम चलाया गया है? फेनोम इंडिया, सीएसआईआर। किसने चलाया है? CSIR, full forms council of scientific and industrial research, council of council of scientific and industrial research के नाम से जाना गया। बिल्कुल याद रखिएगा, सीएसआईआर के नाम से भी इसे क्या किया गया, पूरी तरह से जाना जाता है। कौन सा प्रोग्राम चला है? फेनोम इंडिया के नाम से जाना गया। किस नाम से है ये? फेनोम के नाम से भी इसे जाना जाता है। बिल्कुल याद रखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट Current Affairs आपके लिए बनेगा। तो अगले क्वेश्चन में बढ़ते हैं। अगला है काफी ज्यादा important, CSIR Indian Institute of काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए। CSIR Indian Institute of Petroleum sign MOU, memorandum of understanding with UCOST to deploy the pine needle based fuel making technology in Champawat. काफी बड़ा इनिशिएटिव लिया गया। सीएसआईआर भारतीय पेट्रोलियम संस्थान ने चंपावत में पाइन निडल्स आधारित ईंधन बनाने की तकनीक को तैनात करने के लिए यूकॉस्ट के साथ समझौता ज्ञापन हस्ताक्षर किया। एक्चुअल में है क्या ये? पाइन टेक्निक का मतलब क्या है कि कम ईंधन प्रयोग करके ज्यादा इफिशियंसी ला जा सके। पाइन मतलब एक वृक्ष, उसकी निडल से पर्टिकुलर क्या होता है, जैसे आपने पहले पुराने जमाने लकड़ी वगैरह देखा होगा, तो उसके बिहाफ पर चलता है। और ये कहाँ है? सीएसआई और पेट्रोलियम संस्थापक चंपावत, कहाँ पे किया गया? उत्तराखंड पे। कहाँ पे ये सिनेरियो था? उत्तराखंड में ये शुरुआत की गई। कहाँ की गई है बेटा? उत्तराखंड में ये शुरुआत पूरी तरह से की गई है। किसके आधार पर? चंपावत में पाइन निडल्स आधारित ईंधन। कौन सा ईंधन बनाया जा रहा है? पाइन निडल्स आधारित ईंधन की तकनीक बनाने पर you cost के साथ समझौता। जो दूसरी कंपनी है वो कौन सी है? You cost. किसके साथ समझौता हुआ है? You cost के साथ मिलकर इन्होंने ये प्रोग्राम बनाया है और इसी के बिहाफ पर पूरी चीजें क्या है इसमें चलती हैं। You cost और पाइन के साथ बना के इन्होंने किया है। क्लियर? तो सीएसआईआर भारतीय पेट्रोलियम संस्थान ने चंपावत में पाइन निडल्स आधारित ईंधन बनाने की तकनीक को तैनात करने के लिए यूकॉस्ट के साथ समझौता किया। और यूकॉस्ट क्या है? एक प्रकार की कंपनी है जो सस्ते दामों पे ईंधन को क्या करती है, मुहैया कराती है। और यह काफी अच्छा रहेगा। और ये पहले क्या होता था, लोग काफी ज्यादा धुएं से परेशान रहते, तो उस धुएं और धूल से मुक्ति के लिए यह प्रोग्राम चलाया गया, क्योंकि आगे आने वाले समय में कुछ रिन्यूएबल एनर्जी के ऊपर ध्यान दिया जाएगा। और उत्तराखंड में स्टार्ट हुआ, किसने शुरू किया? पुष्कर सिंह धामी। और ये कौन है? पर्टिकुलर सीएम ऑफ उत्तराखंड। कौन है ये? उत्तराखंड के सीएम। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, काफी important. CSIR, Indian Institute of Petroleum Science, memorandum of understanding to deploy the pine needles based on the making the technology of Champawat. अगला है Shri Benjamin L Tulmania was appointed as the member of the Joint Electricity Regulatory Commission for the Manipur and Mizoram. आपने देखा होगा काफी न्यूज में थे मणिपुर और मिजोरम, दोनों स्टेट क्या थे, काफी ज्यादा न्यूज पे थे। तो उसके बिहाफ पर वहां पर बिजली की आपूर्ति के लिए, मतलब पूरी तरह से appointment as member of the joint electricity Shri Benjamin L Tulmatia को 7 मार्च 2024 को मणिपुर और मिजोरम के लिए संयुक्त विद्युत नियामक आयोग के सदस्य के रूप में नियुक्त किया गया। मतलब वहां पर इलेक्ट्रिसिटी की काफी ज्यादा प्रॉब्लम थी, तो उसको सुचारू रूप से बनाए जाने के लिए आपने देखा होगा कई दिनों तक इंटरनेट सेवाएं हिंसा की वजह से बंद थी, उसके कारण इलेक्ट्रिसिटी प्रॉब्लम थी, तो उसके लिए इनको नियुक्त किया। न्यू अपॉइंटमेंट में क्वेश्चन आएगा, डायरेक्ट एक लाइन में याद रखेंगे, बेंजामिन एल टुलमोटिया को क्या नियुक्त किया गया? विद्युत नियामक आयोग के सदस्य के रूप में। किस रूप में नियुक्त किया गया? विद्युत नियामक आयोग के सदस्य के रूप में इसको नियुक्त किया गया। काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपके लिए बनेगा। कहां नियुक्त किया गया? मणिपुर और मिजोरम, दोनों की कैपिटल, सीएम, गवर्नर, वो सब याद रखना है। मणिपुर जो आपका मणिपुर में काफी ज्यादा फेमस भी है, floating national park Keibul Lamjao भी स्थित है, लोकटक लेक पर था। अगला, Union Coal Minister Shri Pralhad Joshi release the annual statistic public title Coal Directory of India 2023 and strategy paper on coal impact substitution on seven March. अब इन्होंने क्या किया, मार्च के महीने में कोयले का एक डाटा पब्लिश होता है, उस डाटा के लिए इन्होंने क्या किया, ये पब्लिश किया। कोयले मंत्री श्री प्रहलाद जोशी ने 7 मार्च 2024 को भारत की कोयली निर्देशिका, मतलब कोल मिनिस्ट्री के पूरी की पूरी लेखा जोखा के लिए कोयला सांख्यिकी होती है, तो उस कोयला सांख्यिकी को इन्होंने क्या किया, जारी किया है। और क्या किया है, रणनीति प्रतिस्थापन रणनीति पेपर, मतलब इंपोर्ट और एक्सपोर्ट। आपको पता होगा कोयला कई प्रकार के होते हैं, बेसिकली चार प्रकार के। भारत में जो सबसे ज्यादा कोयला है वो कौन सा पाया जाता है? बिटुमिनस। पहला होता है एंथ्रेसाइट, सबसे टॉप क्वालिटी, दूसरा बिटुमिनस, लिग्नाइट और पीट, इस प्रकार के कोयले इसमें पाए जाते हैं। इसमें से भारत में प्रतिस्थापना के आधार पर इन्होंने कोल डायरेक्टरी का भी उद्घाटन कर दिया और उसी के बिहाफ पर चीजें क्या हैं आपके लिए बनती हैं। लास्ट Current Affairs आपके लिए, the Indian Navy first M S six O R squadron I N S three three four Seahawk was commissioned on 6th March 2024 at INS Garuda, Southern Naval Command, Kochi. भारतीय नौसेना का पहला M S sixty R squadron I N S helicopter Seahawks 6 मार्च को आईएनएस गरुड़ दक्षिणी सेना कमान कोची, मतलब कहां पे स्थापित है?
केरल में। ये कहां से लिया गया या किस देश से लिया था इसको? अमेरिका से। कौन से देश से इसको अडॉप्ट किया गया था? अमेरिका से। बिल्कुल याद रखेंगे, अमेरिका से एडॉप्टेशन प्रक्रिया के तहत इसको क्या है, अडॉप्ट किया गया था। नौसेना का पहला M S sixty R squadron Seahawks 6 March 2024 को आईएनएस गरुड़ और दक्षिणी नौसेना कमान कोच्चि में कमीशन किया गया। आपको याद रखना है केरल की राजधानी तिरुवनंतपुरम। ये जो हेलीकॉप्टर है वो कहां से लिया गया है? अमेरिका से। इन्होंने एडॉप्टेशन के मदद से, एडॉप्टेशन के मदद से अमेरिका से। और किस लिए लिखा? आधुनिकीकरण के लिए। आधुनिकीकरण सेना में नेवियल सेना को बढ़ोतरी के लिए, नेवियल आर्मी के मॉडर्निफिकेशन के लिए। अब आपसे क्वेश्चन पूछेगा पर्टिकुलर तीनों दिवस कब कब मनाए जाते हैं, तो आपको याद रखना है आर्मी डे अगर पूछे आपसे, आर्मी डे पूछा जाए तो याद रखिएगा fifteenth of January. Air force day पूछा जाए तो 8 अक्टूबर, और नेवियल डे पूछा जाए तो 4 दिसंबर। कब मनाया जाता है बेटा? फोर्थ ऑफ दिसंबर को। नेवियल डे कब मनाया गया? फोर्थ ऑफ दिसंबर को सेलिब्रेट होता है, जो आपके लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आज के करंट अफेयर्सों में से सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट तीन, तीन से चार Current Affairs काफी जो। पहला, नीति फॉर स्टेट्स किसने लॉन्च किया, कहां लॉन्च किया, क्या-क्या चीजें बनी थी। तो नीति फॉर स्टेट्स अगर आपसे पूछा जाए नीति फॉर स्टेट्स कहां के लिए, तो जो आपका पर्टिकुलर नीति फॉर स्टेट्स था, एक बार क्विक रिवीजन देख लेते हैं हम। नीति फॉर स्टेट्स अश्विनी वैष्णव ने लॉन्च किया था नई दिल्ली में। योजना आयोग को समाप्त करके इस आयोग को स्थापना की गई कि सस्टेनेबल ग्रोथ के लिए। दूसरा, नमस्ते योजना, सीवर में जो लोग काम करते थे उनके सस्टेनेबल के लिए कि बीमार ना हो, उनके चारों तरफ से सिक्योरिटी रहे और उसके बिहाफ पर यह योजना चलाई गई, सफाई कर्मी में या सफाई में लगे श्रमिकों की सुरक्षा और गरिमा को सुनिश्चित करने के लिए। CSIR National Institute of Science Communication and Policy Research ने 6 मार्च 2024 को एक कार्यशाला की योजना की थी। क्या किया? एजुकेशन और हेल्थ के बढ़ाने के लिए। प्रहलाद जोशी ने कोल इंडिया के झारखंड में डिफरेंट डिफरेंट स्कूल और उसके बिहाफ पर पूरी की पूरी घोषणा की थी। सीएसआईआर का अनुबंध क्या था? कार्डियो रोगियों की पहचान के लिए फेनोम इंडिया चलाया था। फिर इसके बाद सीएसआईआर पेट्रोलियम ईंधन के चंपावत में पाइन निडल्स आधारित ईंधन बनाने की तकनीक को तैनात किया था। सीएसआईआर ने ही भारत में पेट्रोलियम चंपावत ये हो चुका था। बेंजामिन टेलुनिंग को क्या बनाया गया था? पूरी तरह से अध्यक्षता के रूप में नियुक्त किया गया और कोयला मंत्री प्रहलाद जोशी ने कोयले के लिए बढ़ाया और इसको नेवियल कमांड में पूरी तरह से क्या किया गया? स्थापित किया गया था। नेवियल कमांड में इसको क्या किया गया? स्थापित किया गया। यहां तक चीजें आपको क्लियर होंगी। क्वेश्चन आज नहीं, क्वेश्चन कल डिस्कस हो जाएंगे पूरे के पूरे।
तो यहां तक पूरी चीजें आप क्या करिएगा, ध्यान करिएगा। अगर कोई डाउट्स है उस डाउट्स को भी हम रियल टाइम पे क्लियर करेंगे। कोई भी अगर आपने पिछले Current Affairs नहीं देखे जो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट, सीएसआईआर का एस्टेब्लिशमेंट कब हुआ, क्या चीजें हुई, वो सब हमने डिस्कस किया। नीति आयोग कब आया, उसके लिए क्या-क्या चीजें बनी थी, ये आपके लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। इसके आगे अब हम नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे Current Affairs. इतना Current Affairs आपको जरूर याद होना चाहिए। चैनल को लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा। और अगर जूम के तहत आपको प्रिपरेशन करनी है अदर सब्जेक्ट्स की या पूरे किसी, जैसे SSC CGL, CPO vacancies out है, रेलवेज की वैकेंसीज आउट है, तो अगर उसकी प्रिपरेशन चाहते हैं तो उनके लिए भी आप पर्टिकुलर फोर्ब्स एजुकेशन के मेंटरशिप प्रोग्राम को ज्वाइन कर सकते हैं। फर्दर डिटेल के लिए कॉल करिएगा। Current Affairs को जरूर पढ़िएगा, काफी एग्जामिनेशन में है। Thank you. Channel को लाइक एंड सब्सक्राइब करिएगा।